जोहार नमस्कार आप देख रहे हैं आपका अपना एडी लाइग जी मेरा नाम सुर्भी शर्मा है मैं बटरफ्लाइग उसी क्लासिस का अड्मिस्टेशन समालती हूँ जो भी बच्चे अपना अक्याडमिक या कंपिटीशन से रिलेटेड अगर कोई भी जानकारी चाहते हैं या हमसे कोई हल्प चाहते हैं पढ़ाई से रिलेटेड तो हमारे कोचिंग में संपग करें हमारा कोचिंग का आड्वरस है आलिशान अपार्टमेंट थर्ड फ्लोर आमबगाल साक्षी हमारा कॉंटेक्ट नमबर है 9123040465 इसके आप कभी भी कॉल कर सकते हैं एक विद्यारती को बनने के लिए चार परकार की संसाधन की जरुवत है सबसे पहले उनके घर के माता और पिता उसके बाद उसके बाद वहां समाज इंवर्मेंट कि बच्चे उस पढ़ने के लायक वह इंवर्मेंट है कि नुए दूसरी चीज आता है कि बच्चे का अपना कैलीवर बुद्धी विवेक तिसरा चीज आता है टीचर जब तक चारों चीज नहीं मिलेंगे तब तक बिलियंट इस्टुडेंट नहीं बन सकता बटरफलाई जो इज्यूकेशन सेंटर है उसी परकार का काम करता है कि बच्चे को कैसे करके अच्छे विद्यारती बनाएं इसी काम किया जाता है आज हमारे साथ मैं अन्सुकेतन सर्मा बटरफलाई ओसी क्लासेस का फाउंडर एंड प्रेसिडेंट हूँ यह संस्था हम लोग जमशेथपूर में लगवग पांच-शे साल से चला रहे हैं और लगवग लास्ट फाइफ यहर से हम लोग एक एसस्मेंट एक्जाम कंड़क्ट करते हैं ओवर जमशेथपूर में जिसमें बहुत सारे स्कूल पार्टिसिपेट करते हैं और इस बार एक्जामिनेशन में लगवग 3,000-4,000 इस्टुडेंट्स पार्टिसिपेट किये हैं जिसमें एसे राइटिंग था मैट्स पार्टिशन थे जिएस था करेंट एफियर्स थे तो आज हम लोग यहां पर इकटा हुए हैं इन सारे बच्चे जो इस एक्जाम में बहुत अच्छा किये हैं उनको प्राइज डिस्टिविशन के लिए और वैसे भी कुछ बच्चे हैं जो हमारे यहां पर करके ऑलंपिया इग्जामनेशन को सक्सेस्फुल बनाने में पिछले दो साल से हम लोग को रेगुलर हमारे पुर्ब चीफ मिनिश्टर रगवर दास जी का सपोर्ट मिला है हमारे पुर्य विधायक कुनाल सारंगी जी का सपोर्ट मिला है उसके बाद जीला पडिसद्ध हमारा पंकश सिन् और जो एक hidden talent है, बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं, जो कि math में बहुत talented है, लेकिन अपने आपको एक represent नहीं कर पाते हैं, कि मैं कहां represent करूँ अपने आपको, बस सिच्छा के अभाव में या फिर से उनको पता नहीं है, कि अपने आपको represent कहां है, करना है, इसलिए उसीमीत होकर क आते हैं, तो हम लोग ऐसे talent को find out करते हैं, उस पे brush up करते हैं, काम करते हैं, और उसको कोशिज कर रहे हैं, परियास कर रहे हैं, हम लोग national level में, state level में, जहारखंड से अपने बच्चों को, यमसेतपूर से अपने बच्चों को represent करें, आपके institute में तीन-चार चीज का नाम ल जाना है, तो उस बच्चे को, उनकी माता और पिता को, बच्चे को क्या क्या चीज का त्यारी करना है, अधिया हो सकते हैं, सबसे पहले तो यहां के parents में, मतलब awareness program बहुत कम है, तो parents को simple एक ही method पता होता है, कि हमारे बच्चे हैं, वो बस अभी school जा रहे हैं, 10th देंगे, उसके बाद 11, 12 देंगे, उसके बाद graduation करेंगे, और उसके बाद पढ़ाई complete हो गई, उसके बाद यह लोग decide करते हैं, कि सायद इन्हें government job की तयारी करनी चाहिए, तो वैसे ही, मतलब success rate बहुत कम हो जाता है, तो ऐसे जो बच्चे हैं, जिनको जैसे 10th के बाद भी हमारी व इक्जाम दे सकता है, जो 5 में है, वो 6 के लिए Sanic School का एक्जाम दे सकता है, नवदे स्कुल का एक्जाम दे सकता है, इसे जा सकता है, तो एक क्या है कि आप एक अच्छे जगह पर जाते हैं, तो आपको एक proper guidance मिलता है, और दूसरी बात होती है कि parents इस लिए बात राते हैं क तो मैं आप लोग सबको बताना चाहूंगा आपके चैनल के माध्यम से जैसे रगवर दाज जी हैं, कुनाल सारंगी जी हैं, जीला परिसत पंकर सिन्हा जी हैं, राज कुमार जी हैं, ऐसे और भी बहुत सारे समास से भी जो हैं, ऐसे बच्चे लोगों का help करते हैं, अगर पैसा के कारण उब एक जगा पर सिमीत हो करके रहे गए हैं, तो कभी भी costing के कारण आपके बच्चों का पढ़ाई नहीं रुकता है, एवर्निस प्रोग्राम के कारण पढ़ाई रुक सकता है आप यहां पूछने चाहरे हैं जैसे नौवेद बिद्ध्याले हो गया असेनिक इसकूल हो गया, तो नौवेद बिद्ध्याले सरकार मॉनिटरिक पूरा करता है, तो क्या उसमें बच्चे English Media में जो पढ़ रहे हैं और सरकारी स्कूल में पढ़ रहे हैं कि दोनों जा सकते हैं सारे बच्चे जा सकते हैं ऐसा कुछ नहीं है कि देखेगे मतलब क्या आफ़ाव फैल गया है कि अमीर के बच्चे जो है वो private school English Media में पढ़ रहे हैं और जो गड़ीव हैं है ना आप MTS exam दे सकते हैं 12th के बाद आप CGLC HSLA सब exam दे सकते हैं तो ये सारे exam के लिए जो selection criteria सरकार सेट करती है वो मातर 35% सेट करती है तो ये सरकार को सोर्च करके सेट करती है कुछ लेवल देख करके सेट करती है इसका मतलब ये है कि किसी भी लेवल के बच्चे है ठीक है वो लोग इस सारे exam में participate कर सकते है ठीक है और अभी हर जगर exam CVT test होता है एक और मूलल हो गया है कि question लिख हो जाता है बहुत सारे parents का thought ये भी है कि question लिख हो जाता है तो ऐसा अब नहीं होता है क्योंकि हर government exam में एक CVT test होता है that is computer based examination तो अगर आपका बच्चा पढ़ेगा अगर आपका बच्चा सही direction में most probably पढ़ेगा है ना तो definitely success करेगा Sir अंतीम सवाल जो सबसे बड़ी चीज है कि अब क्या होता है कि school और tuition क्या ये ज़रूरी है कि बच्चे tuition करना एकनम compulsory है अगर tuition नहीं करेंगे तो क्या बच्चे नहीं जा सकते हैं नहीं देखिए tuition क्या होता है tuition आपको एक proper guide देता है एक discipline पैदा करता है जैसे कि जितने भी बच्चे success rate है जो बच्चे का अब किसी भी इंसान को एक role model मानते है कोई भी इंसान हो आपका बस उसको आप follow करने लगिए कि ओ क्या करता है ओ कैसे खाता है कैसे पहनता है कैसे पीता है कैसे सोता है अगर आप उसको follow करने लगिएगा तो आप definitely success की जाएगा अब बात करते हैं tuition क्यों जरूरी है ठीक है tuition इसलिए जरूरी है क्योंकि वो आपको सबसे पहले तो एक discipline प्रोवाइड करता है जैसे कि school में भी तो सब discipline होता है definitely school भी जरूरी है और tuition मी जरूरी है तो यह जैसे parents जो होते बहुत सारी चीजों में involved होते है अगर parents अपने बच्चों को as a teacher control कर सकते है तो कोई जरूरत नहीं है tuition का कोई जरूरत नहीं है tuition का बट हाँ यहाँ पर बस आपको यह tuition guide करता है कि आपका जो homework है ओ आप proper time पे कीजे आपका जो task है ओ आप proper time पे कीजे तो इससे आपको फाइदा क्या होता है just for the examination कि आप 9th का final exam दे रहे है 10th vote का final exam देते है तो final exam के time आप देखिएगा guide का विक्री बढ़ जाता है अब क्यों guide का विक्री बढ़ जाता है क्योंकि एक साल से पढ़ाई किये नहीं है तो ओ क्या सोचते हैं कि साला question answer रट्टा मारेंगे और exam में जा करके अपने आपको represent करेंगे तो tuition आपको इस दिए provide करता है कि जैसे आपका first terminal का syllabus है आप एक week में क्या पढ़ना है दो week में क्या करना है एक महीने में आपको कितना complete होना चाहिए फिर आपने एक महीने में जो आप पढ़ा है उसका आप exam दीजिए अपने आपको मतलब आपको competitive बनाता है हमेशा आपको देखिए कि आप क्या score कर पा रहे है तो आप जब हमेशा अपने आपको judge करते रहिएगा तो at the end आपका final result अच्छा होगा और directly आप final exam में चले गए कभी आप exam दिये ही नहीं तो यह parents के लिए possible नहीं है कि हवीकली अपने बच्चों का exam ले मंथली अपने बच्चों का exam ले बच्चों का score देखे ठीक है तो यह institution का काम होता है guide करना आज कहां कहां के बच्चे हैं वह च्छोड़ च्छोड़ बच्चे हैं आज हमारे पास बहुत सारे स्कूल के बच्चे हैं एवीन स्कूल के बच्चे हैं कुछ द्यवी स्कूल के बच्चे हैं डीपीएस स्कूल के बच्चे हैं और भी करंडी से बच्चे हैं सरकारी स्कूल के बहुत सारे बच्चे हैं और private school के बच्चे, युगसलाई के कुछ बच्चे होंगे, करंडी के बच्चे होंगे, तो सारे जगह से बच्चे हैं हैं, आरे हमारे पास. अभी तुम कौन स्कूल में हैं और क्या चीज के बढ़ाई कर दें? हम avian school में हैं और 8 class मैं हैं. इहां पर क्या चीज के लिए पुरसकाल्त के लिन की लिना। मैम वने फोने किशले रहे थो गारी। ऐसे बबंते आप दूदिया सब्सक्राइस के लिए दूधी भाग रहे हैं। भारते मोडल मिलें स्कुल जीके का आप कहां से हैं मैं एवियन हाई स्कुल से आई हूँ और यहां पे बटल बटरफ्लाई ओसी क्लासे से एकजाम लिया गया था जिसमें मैं स्लेक्ट हुई हम भी सेम एवियन हाई स्कुल से हैं फज हुँ रहे हैं अच्छे वेग्जानिक बन सकते हैं य एर फोर्स बन सकते हैं और सब से बड़ी चीज एकि वह आपने द्रीम को सकसेस कर सकते हैं बटर फ्राई यही काम कर रहा है चाहे बच्चे निम्न आयके हो चाहे आच्छे घर को हूँ सभी को लेकर चलना बटर फ्राई का स्कीम है और बटर फ्राई इसमें अच्छा काम कर रहा है और A.D.Live की पुरी टीम इस काम में हर समय बटर फ्राई का साथ देते रहेगी A.D.Live का वीडियो को सेयर कीजिए, लाइक कीजिए A.D.Live की पुरी टीम के और से सभी को धन्यवाए